राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जो श्राद्धों की अष्टमी में महालक्ष्मी माँ का व्रत आता है वो किस दिन है और ये कैसे करना चाहिए। जो महालक्ष्मी का व्रत श्राद्धों में आता है वो 6 अक्टूबर को है, उस दिन शुक्रवार है। कुछ लोग सातवें दिन भी व्रत रखते हैं और इसे सत्ते अट्ठे बोलते हैं। कई लोग सत्ते का व्रत रखते हैं, कई लोग अट्ठे का व्रत रखते हैं। ये व्रत बच्चों की लंबी आयु के लिए रखा जाता है। इस व्रत में जो घर की बड़ी महिला होती है वो अपने हाथ पर बच्चों के नाम के पीले धागे बांधती है और उन धागों में सोलह तंदें होती हैं और सोलह ही धागे होते हैं, गांठें होती हैं। हर एक धागे इस तरह बनाना होता है कि उसमें सोलह तंद हों। ये सूत के धागे होते हैं और सोलह ही उसमें गांठें हों। हर बच्चे के नाम का एक एक धागा बांध बांधा जाता है और माँ से बच्चों की लंबी आयु के लिए प्रार्थना की जाती है। और उससे एक दिन पहले काले चने भिगोने होते हैं और फिर सुबह चार बजे उठकर सरगी खानी होती है। सरगी में आप कुछ भी खा सकते हैं, जैसे परांठी, पूड़ी या प्लेन चपाती, जैसे मन करे। सुबह चार बजे सरगी खानी होती है और उसके बाद फिर कुछ भी खाना या पीना नहीं होता। फिर शाम को चार बजे कथा सुनकर माता की फिर हम चाय या दूध या कई लोग जिनके घर में बच्चे पैदा होते हैं, छोटे बच्चे पैदा होते हैं, वो उस दिन सबको कोल्ड ड्रिंक या ठंडा दूध इस तरह से पिलाते हैं, तो वो हम चार बजे पी सकते हैं। और उसके बाद फिर तारा देखकर भोजन किया जाता है। ये भोजन बिना लहसुन प्याज का होना चाहिए। तारे को अर्घ देकर माँ लक्ष्मी को उत्तर दिशा की तरफ पुकारा जाता है कि माँ लक्ष्मी आप हमारे घर में आओ और हमारे घर में स्थिर निवास करो। ये व्रत बहुत ही फलदायी होता है। जिन लोगों के घर में बिल्कुल भी धन नहीं होता, ये व्रत रखने से धन आने के रास्ते खुलने लगते हैं और माँ बच्चों की लंबी आयु करती है और धन भी बच्चों के लिए ही आवश्यक होता है, इसलिए माँ धन भी देती है। और ये व्रत शुक्रवार को रखा जाना है और माँ लक्ष्मी से सभी प्रार्थना करते हैं कि आप हमारे घर में स्थिर निवास करो, बच्चों को सुख समृद्धि दो और उन्हें रोग से मुक्त रखो। जय माता दी।